2004 के बाद कितने लोगों को रोजगार मिला कुछ पता नहीं बेरोजगारी का दंस जेलरे योवा लगातार कर रहे हैं आत्मत्या करने दो बढ़ती महंगाई के कारण आम आदमी को दो बक्त की रोटी भी नसीब नहीं हो रही नहीं होने दो पैट्रोल डीजल की आस्मान चूती कीमत हैं कीमत हमारे नियंतर में नहीं नमस्कार सातियो मैं ब्रज मोहन और आप देख रहे हैं जनितावाज देश में लगातार डर और भय का माहौल बिलकुल नहीं हैं बलके सत्ता के लालची और जनता का खून चूसने वाले नेताओं द्वारा बनाया जा रहा है वो भी सिर्फ इसलिए ताके देश की आम जनता का महंगाई, बेरोजगारी, अपराद और जातिगत उत्पिडन जैसे अहम मुद्दों से ध्यान बटगाया जा सके आपको बता दें कांग्रेस प्रवक्तार अड़दीप सुर्जेवाला ने एक प्रेस कॉनफरेंस में NCRB यानि कि नैसनल क्राइम रिकॉर्ड भीरो के आकणों का हवाला देते हुए बड़ा खुलासा किया है इन आकणों के अनुसार 2014 से केवल 2020 तक कुल 9.52 लाक लोगों ने आत्मत्या की है आत्मत्या करने वालों में चात्र बेरोजगार, किसान और दिहाडी करने वाले मजदूरों की संक्या मुक्य है अव सवाल यह उड़ता है कि आकर देश की मनु मीडिया और तमाम पच और विपच की पार्टियां महंगाई, बेरोजगारी, अपराद और जात्गत, उत्पिडन जैसे मत्वूर मुद्दों पर चर्चा क्यों नहीं करती है क्यों देश की मनु मीडिया लगातार गला फाड़ पाड़ के इजाब मंदिर मजजद, हिंदू, मुसलिम और भोले नात की लिंक के पीचे पड़े हुए है मनु मीडिया क्यों नहीं डिवेट कराती बढ़ती महंगाई पर, क्यों नहीं बात करते बढ़ते अपरादों की, क्यों नहीं टटोलते युवा बेरोजगारों के मन क्यों, कैसे वे नौकरी न मिलने पर मानसिक और सामाजिक दवाब में आतमत्या करने को मजबूर है देश में फल, सबजी और अनाज की बढ़ती कीमतों ने आम आदमी की कमर तोड़ रख दिये आम आदमी की समझ में नहीं आ रहा कि आकिर वो क्या खाएं और क्या नहीं क्योंकि कम से कम जिंदा रहने के लिए तो कुछ ना कुछ जरूरी पोस्टिक आहार हमें खाने के लिए जरूरी है पर यहां तो अपने पालतू जानवरों के पेट परने के भी लाले पड़ रहे हैं किसान भूसा चारा की कमी के चलते भूसा चारा की बढ़ती महगाई के चलते दोधारू पस्यों को ओने पौने दाम में कसाईयों को बेचने को मजबूर है पेट्रॉल डीजल की बेलगाम कीमतों से चारो तरफ महगाई का ही जलबा है लेकिन सातियों आपको बता दूँ इसमें केवल गलती मीडिया की ही नहीं है इसमें केवल लेता ही दोसी नहीं है इसमें तमाम वो राइनेतिक दलही जिम्मेदा नहीं है जो बोटों के वक्त आपके पैरों में गिरे रहते हैं इसमें सबसे ज़्यादा अगर गलती है तो वो आपकी और हमारी याने के आम आदमी की है साथ ही आपको बता दें मीडिया वही दिखाती है जो आप देखना पसंद करते हैं आप भी इन तमाम ब्रामक खबरों को बड़े ही चाव से पूरे परवार के साथ सुबह से लेकर साम तक देखते हैं अगर आप महंगाई बेरोजगारी अपराद और जातिगत उत्वीडन जैसी समस्याओं से समादान चाहते हैं तो आपको ये करना ही होगा सुबह साम चोराहों पर दप्तरों में सारवजनिक इस्थानों पर बले ही दो लोगों को ही क्यों न लेकिन सरकार की गलत नीतियों और मीडिया का सडियंत आम जनता को समझाना जरूरी है और आपको समझाना चाहिए पड़े लेके लोगों को सुबह साम कम से कम एक पोश्ट सोसल मीडिया पर रोजगार मांगने की जरूर करनी चाहिए सोसल मीडिया पर पत्रकारता करने वाले सातियों को दिन में एक खबर कम से कम महंगाई बेरोजगारी अपराद और जातिगत उत्विडन जैसे मत्वुल मुद्दों पर करनी चाहिए क्योंकि अगर हम अब भी नहीं जागे तो वो दिन दूर नहीं होगा कि हमारे देश के नागरकों का भी सी लंका जैसे हालातों से भी कटिन हालातों का सामना करना पड़ेगा सातियों आपको ये खबर ये वीडियो कैसा लगा अपना सुजाब कमेंट बॉक्स में जरूर दें और अगर आपकी कोई राय हो कोई सुजाब हो अगला वीडियो आप किस टॉपिक पर चाहते हैं ये भी हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं और इस वीडियो को जादा से ज़्यादा अपने साथियों में सेर करना न भूलें अभी के लिए सिर्फ इतना ही आप देखते रही जनितावाज नवस्कार